हे गाइस, आज की video आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज मैं लाइव बताने वाला हूं कि कैसे मैं videos बनाता हूं। जैसे video अभी आप कंप्यूटर स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये मैं कैसे रिकॉर्ड कर रहा हूं, पूरा फुल मैं प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन इस video में बताऊंगा। तो इस video को देखने के बाद आप भी मेरी जैसी video रिकॉर्ड कर सकते हैं और आप भी वीडियो मार्केटिंग में आ सकते हैं। मैं बता दूं, वीडियो मार्केटिंग में बहुत पावर है और फ्यूचर में वीडियो मार्केटिंग ट्रेंड करने वाला है। तो आप यूट्यूब पर आ जाएं, आप इंस्टाग्राम रील्स पर आ जाएं, फिर जिस भी वीडियो मार्केटिंग प्लेटफॉर्म पर आपको जाना है आप जाएं, बट पहले video बनाना सीख लें कि कैसे आपको एक फुल प्रोफेशनल video बनानी है, फुल एचडी video बनानी है। मैं बताऊंगा एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिस सॉफ्टवेयर की मदद से मैं अभी लाइव रिकॉर्ड कर रहा हूं। जो अभी आप video देख रहे हैं ये मैं पूरा आपके सामने ओपन करने वाला हूं और फिर उसके साथ साथ कैसे स्क्रीन आपको लाइक साइज सही करना है, कैसे उसको एचडी में लाना है, सब कुछ इस video में हम discuss करने वाले हैं। तो, तो video होने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट। इसके पहले बता दूं, जिस भी स्टूडेंट ने digital shivam चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, वीडियो मार्केटिंग से रिलेटेड और जितनी भी लाइक ऑनलाइन अर्निंग की स्ट्रेटजीज हैं इस चैनल पर हम आपको शेयर करते रहते हैं। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं कि कैसे मैं videos को रिकॉर्ड करता हूं, पूरा लाइव बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेना है। फ्री सॉफ्टवेयर है और आप एप्लीकेशन भी बोल सकते हैं, फ्री एप्लीकेशन है जिसका नेम है OBS Studio. आपने पहले भी सुना होगा, नहीं सुना हो तो आज इसको डाउनलोड कर लेना अपने पीसी में। आपका पीसी 32 बिट का हो, 64 बिट का हो, कोई भी बिट का हो, दोनों के लिए ये अवेलेबल है। तो देखिए क्या करना है मैं बता देता हूं। सिंपली आपको यहाँ पे आना है OBS, और मैं बता दूं अभी मैं पूरी सेटिंग बताने वाला हूं OBS की, इसीलिए video पूरी देखना है क्योंकि OBS की सेटिंग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। OBS तो सब लोग डाउनलोड कर लेते हैं, बट लाइक मेरे जैसी सेटिंग जैसे मैं की हूं, बहुत ही कम लोग इस टाइप की videos बनाते हैं। तो आपको आज से बनाना स्टार्ट कर देना है अगर आप प्रोफेशनली videos बनाना चाहते हैं, आप यूट्यूब पर सर्वाइव करना चाहते हैं, आप लाइक और दूसरे भी वीडियो प्लेटफॉर्म्स पर आना चाहते हैं, तो एक बार आप पूरी videos देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले OBS Studio आपको यहाँ पे आ जाना है। ये देखिए OBS Studio download, या कोई भी आप जा सकते हैं। तो मैं चलता हूं इस पर। तो गाइस मैं गूगल पे आ गया हूं। गूगल पे सबसे पहले आपको वेबसाइट मिलेगी obsproject.com। आपको obsproject.com में आ जाना है और यहां से OBS Studio download कर लेना है। अभी मैं सेटअप भी बताने वाला हूं, पहले बता दूं कहां से आपको डाउनलोड करना है और आपका पीसी किस टाइप का, उस टाइप के हिसाब से आपको डाउनलोड करना है। तो गाइस मैं OBS की वेबसाइट में आ चुका हूं, आप देख सकते हैं ये OBS Studio की वेबसाइट है। अब आपका लैपटॉप या पीसी जिस भी टाइप का विंडोज है या फिर मैक है या फिर लिनक्स है, आप यहां से वन क्लिक में डाउनलोड कर सकते हैं। अभी मैंने क्लिक किया था तो यहाँ पे देखो डाउनलोड भी होना स्टार्ट हो गया है, बट मेरे में पहले से डाउनलोड है क्योंकि मैं ये video ही इसी सॉफ्टवेयर से रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो चलते हैं सीधे लाइव उसी सॉफ्टवेयर में बताएंगे कि कैसे मैं ये video रिकॉर्ड कर रहा हूं और आपको कैसे सेटिंग करनी है, बिल्कुल जीरो लेवल से बताने वाला हूं। तो ठीक है, यहां से आप डाउनलोड कर लेना, फ्री सॉफ्टवेयर है, कोई आपको यहाँ पे चार्ज पे करने की जरूरत नहीं है। तो चलते हैं सीधे हम OBS पे। सो मैं अपना OBS ओपन कर लेता हूं। मैं बता दूं मैं 64 का OBS use कर रहा हूं, ये आप देख सकते हैं।
सिक्सटी फोर बिट का मैं OBS यूज कर रहा हूँ। तो मैं OBS studio के अंदर आ चुका हूँ। अब आपको क्या सेटिंग करनी है, कैसे ये सब आएगा, मैं बता देता हूँ पूरी सेटिंग आपको। देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप देख रहे होंगे नीचे टेक्स्ट चल रहा है, तो ये मेरा टेक्स्ट है, ये मैं हूँ और ये मेरी कंप्यूटर स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है। अब देखिए मैं इसको पहले एक साइड एडजस्ट करता हूँ तो आपको थोड़ा सा समझ में आएगा मैं करना क्या चाह रहा हूँ। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपके सामने इस टाइप की एक सीन आएगा, यहाँ पे एक प्लस का बटन आएगा, तो सिंपली आपको इस प्लस के बटन पे क्लिक कर देना है। ये यहाँ पे प्लस का बटन आएगा और इस प्लस के बटन पे क्लिक करने के बाद एक सीन यहाँ से क्रिएट कर लेना है। जैसे ही आप अगर सीन क्रिएट कर लोगे तो आपका एक सीन क्रिएट हो जाएगा। जैसे मेरा सीन टू पर ये video बन रही है तो आपका सीन वन के नेम से क्रिएट हो जाएगा जब आप इंस्टॉल कर लोगे। तो आपको एक सीन यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। सीन क्रिएट करने के बाद आपको इस प्लस पे क्लिक करना है और इस प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले डिस्प्ले कैप्चर डिवाइस चूज करना है। डिस्प्ले कैप्चर डिवाइस मतलब होता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। पीछे की जो स्क्रीन रहेगी वो आपकी डिस्प्ले जो रहेगी वो आपकी कैप्चर होगी। तो देखो मैं डिस्प्ले कैप्चर का यूज करूं, मैं भी आपको दिखाता हूं। ये देखो डिस्प्ले कैप्चर, और ये जो पीछे चल रहा है ये स्क्रीन बार बार शो रही है, ये डिस्प्ले ही कैप्चर हो रहा है OBS के फॉर्म में। तो आपको सबसे पहले डिस्प्ले कैप्चर डिवाइस यहाँ पे ले लेना है। डिस्प्ले कैप्चर डिवाइस लेने के बाद तीन से चार चीजें बताऊंगा, आपका काम हो जाएगा। आपको ऑडियो इनपुट कैप्चर ले लेना। ऑडियो इनपुट कैप्चर कहाँ मिलेगा, ये मिल जाएगा। इस प्लस पे सारे कुछ मिल जाएंगे आपको। डिस्प्ले कैप्चर ये है, ऑडियो इनपुट कैप्चर ये, बस इन पे क्लिक करते हैं ना तो आपका आ जाएगा। फिर आपको लेना है एक video कैप्चर डिवाइस। जैसे ही आप video कैप्चर डिवाइस लेंगे आपके पीछे स्क्रीन आएगी, जो भी आपकी स्क्रीन रहेगी वो स्क्रीन आपकी आएगी और आपका फुल साइज का फोटो इस टाइप से आएगा। तो सबसे पहले तो आपको इसको साइज छोटा कर लेना है और साइज छोटे करने के बाद आपको इसको जहां एडजस्ट करना है कर लेना। बट अभी आपके पास एक प्रॉब्लम आएगी कि आपके पीछे एक स्क्रीन आएगी, आपका जो भी पीछे का बैकग्राउंड रहेगा वो आपका शो होगा। अब आपको बैकग्राउंड कैसे रिमूव करना है ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप बैकग्राउंड रिमूव कर लेते हैं फिर इसको तो आप कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ, मैं यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ, मैं यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ, मैं नीचे गायब कर देता हूँ। तो जहाँ पे आपको एडजस्ट करना है फिर तो आप कर ही सकते हैं ना। तो बैकग्राउंड कैसे रिमूव करना है उसके लिए सिंपली यहाँ पे आने के बाद आपको लेफ्ट क्लिक करना है। लेफ्ट क्लिक करने के बाद सिंपली आपके सामने ये ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। इस पर आपको फिल्टर पे क्लिक करना है। फिल्टर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसकी स्क्रीन साइज छोटी करनी है। छोटी करने के बाद यहाँ पे क्रोमा, यहाँ से क्रोमा की का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और मैं क्रोमा की के ऑप्शन को सिलेक्ट किए हुए हूँ और अभी मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, ठीक है। अब देखो जैसे मैंने क्रोमा की का ऑप्शन सेलेक्ट किया, अभी मैं थोड़ा सा इसका स्क्रीन साइज बड़ा कर देता हूँ जिससे अच्छे से समझ पाए आप। देखो अब मैं क्रोमा की में आप मेरी स्क्रीन देखेंगे तो देख सकते हो ये मेरी स्क्रीन है और अगर आप लाइव मेरी यहाँ पे देखेंगे तो अभी मेरी स्क्रीन इस टाइप की है। अगर आप भी OBS का यूज करेंगे तो आपके पीछे भी लाइक ग्रीन स्क्रीन होगी, तो आप ग्रीन स्क्रीन से अपनी स्क्रीन रिमूव कर सकते हैं। अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं, आप बैकग्राउंड रखना चाहते हैं तो कोई बैकग्राउंड रख लें पीछे और फिर video रिकॉर्ड होने दें। video रिकॉर्ड कैसे करना है वो बता दूंगा। इस आपको सिंपली डिस्प्ले कैप्चर ले लेना है और ये video कैप्चर डिवाइस लेना है। तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे ग्रीन स्क्रीन है। अब मैं इस ग्रीन स्क्रीन को कैसे रिमूव करता हूँ ये मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे आने के बाद सिंपली मैं ये देखो सिमिलरिटी आ रही है, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ।
और इसको बढ़ाने के बाद मैं इतना कर देता हूँ। देखो जैसे मैंने ये किया मेरे पीछे की ग्रीन स्क्रीन रिमूव हो गई और बस अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और ये स्क्रीन अपनी रिमूव हो गई। और अब इसके पीछे अब देखो हम क्या यूज कर रहे हैं, डिस्प्ले कैप्चर डिवाइस। तो अब जैसे ही मैं गूगल पे जाता हूँ, जैसे मैं कि मैं कुछ भी ओपन करता हूँ, गूगल ओपन करता हूँ या कुछ भी ओपन करता हूँ, तो डिस्प्ले पीछे कैप्चर हो रही है और उसके ऊपर मैं आ रहा हूँ। डिस्प्ले कैप्चर के ऊपर मैंने यहाँ पे आप देखेंगे, देखो डिस्प्ले नीचे लिया हुआ है मैंने और ये है, और मैंने वीडियो कैप्चर वाइज ऊपर लिया हुआ है, यानी कि डिस्प्ले तो पीछे मेरी कैप्चर हो रही है बट सामने मैं आपके आ रहा हूँ, तो क्योंकि मैंने वो ऊपर लिया हुआ है। अब बात करते हैं, आपको मैंने बता दिया वीडियो कैसे कैप्चर करना है, डिस्प्ले कैसे कैप्चर करना है। डिस्प्ले कैप्चर का मतलब सिंपल स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाएगी आपकी, और वीडियो कैप्चर का मतलब आपका फेस यहाँ पे आ जाएगा। अब बात करते हैं कि ये जो टेक्स्ट आ रहा है इसमें भी सर मुझे डाउट है कि ये सर ये टेक्स्ट कैसे आएगा। अब चलो मैं यहाँ पे टेक्स्ट देना चाहता हूँ या कहीं भी आप टेक्स्ट देना चाहते हैं तो ये टेक्स्ट कैसे आएगा। तो देखो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना, मैं एक टेक्स्ट और ऐड करके बता रहा हूँ लाइव आपके सामने, तो आप भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे टेक्स्ट कैप्चर पे आना है, टेक्स्ट कैप्चर पे आने के बाद ओके कर, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ hi I am Shivam. Guys video देखने के बाद एक बार चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। अगर video अच्छी लगती है तो लोगों को शेयर करें, जो भी video मार्केटिंग में आना चाहते हैं उनको जरूर बताएं कि आप इस टाइप से वीडियोस बना सकते हैं। हाय I am Shivam मैंने कर दिया है और ये मैंने टेक्स्ट ले लिया है, ठीक है, ये एक टेक्स्ट ले लिया है। अब बात आती है आपके दिमाग में कि सर टेक्स्ट ले लिया है, अब सर टेक्स्ट को आपका जैसे मूव हो रहा है वो कैसे होगा, और पीछे जो ब्लैक है आपके यहाँ पे ये ये कैसे होगा, ये भी मुझे बताओ। तो देखो सबसे पहले तो हम चलते हैं यहाँ पे और फिल्टर करने का आपको ऑप्शन मिलेगा, तो आपको फिल्टर पे क्लिक कर देना है। वही बात स्क्रीन छोटी कर देनी है, कर दो छोटी, प्लस पे क्लिक करो। जो मैं बता रहा हूँ बस आपको वो करना है, आप एक लाइक प्रोफेशनल वे में वीडियोस बना सकते हैं, डोंट वरी, ठीक है। और फिर आप और भी चीजें यहाँ पे यूज कर सकते हैं, और भी चीजें सीख सकते हैं, ठीक है। I am Shivam आ रहा है, आप थोड़ा सा इसको स्पीड को बढ़ा दो, ये देखो काम हो गया आपका, आपका टेस्ट चलने लगा। तो आपने देखा कितना सिंपल था टेक्स्ट को रन करना, नीचे भी टेक्स्ट चल रहा है ऊपर भी टेक्स्ट चल रहा है, बस ये पूरा प्रोसेस था टेक्स्ट को रन करने का, रन करने का, ठीक है। टेक्स्ट अभी ये रन होने लगा है। अब ब्लैक का क्या है, ब्लैक तो इतना सिंपल है, पीछे जो ब्लैक आ रहा है वो मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, टेक्स्ट के पीछे एक मैं ब्लैक स्क्रीन का यूज कर रहा हूं, बस ये मैं ब्लैक स्क्रीन का यूज कर रहा हूं, वो भी सबसे नीचे की साइड में, जिससे कि मैं यहाँ पे टेक्स्ट रख सकूं उसके ऊपर। तो एक आपको कुछ नहीं करना है, आपको कैनवा से ब्लैक स्क्रीन बना लेनी है या फिर गूगल से copyright free black screen download कर लेनी है और यहाँ से इसमें इमेज में यहाँ से ऐड कर देना है। कैसे ऐड होती है, यहाँ पे आना है, इमेजेस में आना है, ओके करना है और अपलोड कर देनी है, आपका काम हो जाएगा। तो ये सब हो गया। अब आपके मन में एक डाउट और पैदा हो सकता है कि सर अगर मैं इंस्टाग्राम के लिए बनाना चाहता हूँ या फिर किसी और लाइक सोशल मीडिया के लिए बनाना चाहता हूँ या फिर यूट्यूब के लिए स्क्रीन साइज में चेंज करना चाहता हूँ तो कैसे करूंगा। ये है ऑप्शन, सेटिंग में आओ, सेटिंग में आने के बाद वीडियो पे आ जाओ। वीडियो पे आने के बाद ये देखो बेस कैनवास, अभी मैं इसको चेंज नहीं कर सकता क्योंकि आपको पता है मैं लाइव वीडियो बना रहा हूं। तो बेस कैनवास में आप अपना जो भी साइज है, इंस्टाग्राम का जो साइज रहता है, स्क्वायर में चाहिए तो स्क्वायर साइज डाल दो, आप अपने हिसाब से साइज डाल सकते हो। देखो यूट्यूब का साइज ये मैं ले रहा हूँ, आप भी ले सकते हैं यही साइज। देख सकते हो मेरा लाइव मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लाइव आपके सामने बता रहा हूँ। ये देखो one nine two zero one zero eight zero size में ले रहा हूँ, लाइक सिक्सटीन रेशियो नाइन, तो आप भी इस साइज को ले सकते हैं। तो ये आप कर लें। और इसको करने के बाद यहां से फिर एक बटन मिलेगा स्टार्ट रिकॉर्डिंग का, इस रिकॉर्डिंग को लाइक आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। अब आप यहाँ से लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग के लिए ऊपर है स्टार्ट स्ट्रीमिंग, यहाँ से आप स्ट्रीमिंग की डाल देंगे इसमें तो लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर पाएंगे। और मैं बता दूं अब इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं करना। अगर आपको पीछे का बैकग्राउंड चेंज करना है तो सिंपली यहाँ पे एक बैकग्राउंड की इमेज गूगल से डाउनलोड करके इमेज ऐड कर देना है, पीछे का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलो आपको पीछे का बैकग्राउंड ब्लैक रखना है, तो देखो जैसे मैंने ब्लैक स्क्रीन डाउनलोड की, यहाँ पे डाल दिया ब्लैक, और जस्ट अ सेकेंड, और मान लो कोई और होता भी तो मैंने ब्लैक ले लिया, इनको मैं नीचे कर देता हूँ अभी के लिए, यहाँ कर दिया मैंने, और इसको मैं हटा देता हूँ और ये मैंने अपना कर लिया। तो ब्लैक की जगह और कोई भी बैकग्राउंड होता तो मैं वो भी ले सकता था। तो ऐसे आप अच्छे से वीडियो रिकॉर्ड कर सकते। तो ये थी आज की पूरी वीडियो कि कैसे OBS के थ्रू वीडियो बनानी है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, और मैं बस एक ही रिक्वेस्ट चाहता हूं कि अगर जिसको वीडियो मार्केटिंग करनी है, कोई आपका फ्रेंड है जो वीडियोस बनाना चाहता है या फिर कोई एजुकेशन प्रोवाइड करना चाहता है लेकिन वो क्वालिटी नहीं दे पा रहा है लोगों को, तो यहाँ से क्वालिटी मिल जाएगी। OBS का उसको सजेस्ट करें, मेरी वीडियो प्रेफर करें और जरूर से आप इस वीडियो को देखकर अप्लाई करें। So thank you guys, thank you watching this video. Video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर Subscribe करना, और कोई भी डाउट रहेगा तो नीचे दिए गए WhatsApp नंबर में हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स अगर मुझसे लाइव सीखना है तब भी आप हमें नीचे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you guys, thank you watching this video.